डिस्टोनिया एक नियूरोलोजिकल रोग है जो शारीरिक गतिविधियों को असंगत और अनियमित बना सकता है डिस्टोनिया एक neurological बीमारी है जिसमें शारीरिक गतिविधियों को अनियमित बना देने वाले एतिहासिक और अनियमित मांसपेशियों की श्रिनखला होती है ये रोग अक्सर अंगों की अनैतिक चाल में परिनामित होता है जो रोभी को रोपता है कि वह सामान्य रूप से किसी काम को कर सके दिस्टोनिया के प्रकार Tocial dystonia इसमें अक्सर घरधन, हाथ या पैरों की मांस्पेशियों के असंगत और अनियमित चाले होती है Oromandibular dystonia जब जबड़ा और या जीव प्रभावित होते हैं, तो इसे Oro-Mandibular Dystonia, Oro-Mandibular Dystonia कहते हैं, इसमें मोह, जीव या जबड़े की मानस्पेशियों की असंगत चाले होती है. Spasmodic Dystonia Spasmodic Dysphonia, Spasmodic Dysphonia में रोगी तनावकूर्ण या सास लेने वाली आवाज का अनुभव करते हैं Diskinetic Dystonia इसमें हाथों या पैरों की आकृतियों की असंगत्ता होती है जो किसी विशिष्ट गतिविदी के दौरान जागरूप होती है Focal Dystonia इसमें एक ही अन्ग की मांस्पेशियों में असंगत्ता होती है जैसे की आँखों की बिना कारण बहटना Generalized Dystonia ये सबसे गंबीर प्रकार की Dystonia है जिसमें शरीर के बड़े हिस्सों की मांस्पेशियों में असंगत और अनियमित चाले होती है Dystonia के लक्षन असंगत और अनियमित चाले अस्वाभाविक अंध के पलटने की अवस्था, मांस्पेशियों में दर्द या दुखा Dystonia एक रोग है जो शारीरिक या मांसिक संगर्ष के कारण हो सकता है इसमें शारीरिक अन्वों की अस्थित्ता, अनियम्तृत गतिविदियों और अव्यवस्थित मांस्पेशियों का अनुभव होता है ये रोग व्यक्ती की दैनिक जीवन शेली पर भी असर डालता है होमियोपैती एक प्रकार का शारीरिक और मानसिक चिक्ट्सा पधती है जिसमें रोग का इलाज, जैसे की प्राकृतिक और स्वाभाविक तत्वों का उप्योग करके किया जाता है होमियोपैथी में, दॉक्तर रोवी के लक्षनों, इतिहास और प्रकृती के आधार पर चिकित्सा तथा औशदी का चैन करते हैं दिस्टोनिया के लक्षन दिस्टोनिया के लक्षन व्यक्ति के रोग के प्रकार और स्थिती पर निर्भर करते हैं कुछ लोगों को एक ही अंद में मानस्पेशियों की अस्थिता होती है, जबकि अन्यों में ये पूरे शरीर में फैल सकता है। दिस्टोनिया के लक्षनों में अटेक्स, अद्भुध गतिविधियों, मांस्पेशियों की स्पास्व और सामान्य अस्थिता शामिल हो सकती है. होम्योपैथी चिकित्सा होमियोपैथी चिकित्सा का मुख्य उद्देश्य शारीरिक और मानसिक संतुलन को बनाए रखना है। ये चिकित्सा पद्धती शरीर की स्वाभाविक स्थिती को सुधारने के लिए प्राक्रितिक उपचार प्रदान करती है और शारीरिक प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाती है। होमियोपैथी चिकित्सा में उप्योग की जाने वाली औशधियों का उद्देश्य शारीरिक संतुलन को फिर से स्थापित करना है, जिससे रोगी के शारीरिक और मानसिक स्वास्थे में सुधार हो. होमियोपैथी में दिस्टोनिया का इलाज रोगी के लक्षनों, स्थिती और रोग के प्रकार के आधार पर किया जाता है.